Hello dear students, welcome to our YouTube channel Study Tips. जैसा कि हम लोग जनरल साइंस के सेक्शन में फिजिक्स को पढ़ रहे थे और उसमें हमने यूनिट्स एंड मेजरमेंट के एक पार्ट को देखा था, तो आज हम इस वीडियो में यूनिट्स एंड मेजरमेंट को सेकेंड पार्ट और एंड पार्ट को देखेंगे। ठीक है, तो इसमें हम इस पार्ट में यूनिट्स एंड मेजरमेंट के हर एक कॉन्सेप्ट, हर एक पॉइंट को देखेंगे और उन पॉइंट्स को देखेंगे जिन पॉइंट से एग्जाम में पूछा जाता है, examination में पूछा जाता है। हम उन सारे पॉइंट्स को टच करेंगे जिनसे एग्जाम में पूछा जाता है और इनसे बाहर एक भी क्वेश्चंस नहीं बन सकता है। तो आज हम अपना सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि हम पिछले वीडियो में देखे थे कि यूनिट्स क्या है, मेजरमेंट क्या है, मेजरमेंट का आवश्यकता क्यों पड़ा हमें, मेजरमेंट के बिना क्या साइंस का डेवलपमेंट संभव था, मेजरमेंट के बिना क्या साइंस एंड इंजीनियरिंग, मेजरमेंट के बिना क्या मानव समाज का डेवलपमेंट संभव था, क्या मेजरमेंट या फिर यूनिट्स के बिना क्या हम कम्युनिकेट कर पाते, वर्ल्ड वाइड क्या कम्युनिकेट पर कर पाते एक स्टैंडर्ड यूनिट के बिना। क्या अगर हम यहाँ पर एक केजी को, अगर केजी को स्टैंडर्ड मान के किसी को मास को केजी मान रहे हैं, उसको स्टैंडर्ड मान के यहाँ पर केजी मान रहे हैं और कहीं और पर कहीं उसको मीटर माना जाता तो क्या हम कम्युनिकेट कर पाते? तो हमने देखा था कि जो स्टैंडर्ड यूनिट होता है वो वर्ल्ड वाइड, वो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड होना चाहिए। तो यूनिट को कौन डिसाइड करता है ये भी हम लोगों ने देखा था कि उसका अथॉरिटी कौन है, उसके लिए ऑर्गेनाइजेशन कौन है, और 1971 में क्या हुआ था, नवंबर 2018 में क्या हुआ था, ये सब हमने देखा था। फिर उसके बाद हमने देखा था कि यूनिट्स, फंडामेंटल यूनिट्स क्या होता है, फंडामेंटल क्वांटिटी क्या है, फिजिकल क्वांटिटी क्या है। तो जितने भी फिजिकल क्वांटिटी है, जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज है, ठीक है, उसके बारे में देखे थे। और फिजिकल क्वांटिटी दो टाइप के होते हैं, एक तो फंडामेंटल क्वांटिटी, हम सात फंडामेंटल क्वांटिटी के बारे में पढ़े थे और उन सात फंडामेंटल क्वांटिटी से जितने भी डेराइव्ड क्वांटिटी जैसे कि फोर्स, एक्सेलरेशन, मास और भी डिफरेंट प्रेशर, तो ये सब जो डेराइव्ड उन, उन फंडामेंटल क्वांटिटीज के सहारे जो डेराइव, जो क्वांटिटीज डेराइव्ड किए जाते हैं उन्हें डेराइव्ड क्वांटिटी कहते हैं और उनके यूनिट को डेराइव्ड यूनिट कहते हैं। तो हम लोग पिछले क्लास में ये देखे थे। तो आज हम लोग जो स्टार्ट करने वाले हैं उसमें देखने वाले हैं कि जो डेली लाइफ में कुछ यूनिट्स हम लोग यूज करते हैं उसे हम लोग देखेंगे। तो हम लोग इन यूनिट से भली भांति परिचित हैं, लेकिन हम लोग इसको एक बार ओवरव्यू करते हैं। मिनट, मिनट का सिंबल क्या है, इस ये सिंबल है, और उसका जब एसआई यूनिट में उसको देखते हैं तो टाइम का एसआई यूनिट क्या होता है, सेकंड, और एक मिनट में कितना होता है, 60 सेकंड। एक मिनट में कितना होता है, 60 सेकंड। उसी तरह से घंटे, घंटे का सिंबल क्या है, एच है, एच है, और उसका उसमें एक घंटे में कितना मिनट, तो 60 मिनट होता है, एक घंटे में 60 मिनट। और जब उसको कन्वर्ट करेंगे एसआई यूनिट में, चूंकि टाइम का, टाइम का यूनिट क्या होता है, टाइम का एसआई यूनिट क्या है, सेकंड है, तो हम लोग घंटा को जब उसके एसआई यूनिट में कन्वर्ट किए तो देखे कि उसका यूनिट कितना आ रहा है, उसका क्वांटिटी कितना आ रहा है, 3600 सेकेंड। एक घंटा में कितना सेकेंड, 3600 सेकेंड। उसी तरह से एक दिन में कितना सेकेंड, 86,400 सेकेंड। उसी तरह से एक साल में कितना second, 3.156 into ten to the power seven second. तो ये सब वैल्यूज जो हमारे मुंह पर, हम इतना प्रैक्टिस करें कि हमारे मुंह पर याद रहना चाहिए, हमारे टिप पर याद रहना चाहिए, ताकि एग्जाम में हमें कोई कंफ्यूजन ना हो। डिग्री, डिग्री को किस तरह से डिनोट किया जाता है, इस तरह से डिनोट किया जाता है, एक, एक सर्कल से, छोटे सर्कल से। एक डिग्री बराबर क्या होता है, पाई बाय एक सौ अस्सी रेडियन, पाई बाय एक सौ अस्सी रेडियन। रेडियन को डिग्री में, डिग्री को रेडियन में किस तरह से चेंज करते हैं ये हम यहाँ पर नहीं सीखने वाले हैं, क्योंकि हमारा ये, ये एरिया ऑफ इंटरेस्ट नहीं है यहाँ पर, क्योंकि हमें जो पढ़ना है वो हम उसके लिए आए हैं। तो एक डिग्री बराबर पाई बाई 180 रेडियन, तो रेडियन को डिग्री में, डिग्री को रेडियन में चेंज करते हैं। एक डिग्री क्या होता है, एक सेकेंड में कितना एंगल कॉन्स्ट्रक्ट होता है, जिसको बोलते हैं one arc second, one arc minute क्या होता है, तो ये सब हमें जानना चाहिए। तो ये सब, ये सब जानने की चीज़ें हैं। फिर लीटर में, लीटर को किससे डिनोट किया जाता है, एल से डिनोट किया जाता है कैपिटल। उसमें कितना, उसमें कितना ये क्या बोलते हैं एसआई यूनिट उसका कितना है ये देख लीजिए। फिर उसके बाद एक टन में, एक टन को किस तरह से डिनोट किया जाता है, टी से, और एक टन में एक हज़ार के जी होता है। एक टन में कितना के जी, एक हज़ार के जी। उसी तरह से कैराट एक यूनिट है, उसको सी से डिनोट किया जाता है, और एक कैराट में, एक कैराट में 200 मिलीग्राम होता है। एक कैराट बराबर क्या होता है, 200 मिलीग्राम। बार, बार किस चीज़ का यूनिट है, बार एक तरह से प्रेशर का यूनिट है, और इसको जब एसआई यूनिट में हम लोग देखते हैं तो प्रेशर का एसआई यूनिट पास्कल होता है, और एक बार बराबर 0.1 मेगा पास्कल। जब उसको कन्वर्ट करते हैं पास्कल में तो हम लोग क्या देखते हैं, ten to the power five pascal होता है। उसी तरह से क्यूरी, क्यूरी जो होता है सी आई से डिनोट करते हैं, और उसको हम लोग 3.7 into ten to the power ten second inverse उसका एसआई यूनिट में जब वैल्यू देखते हैं तो ये होता है। एक क्विंटल बराबर कितना होता है, 100 केजी। तो ये डेली लाइफ में जो यूनिट्स यूज होते हैं उसको हम लोगों ने देखा। और भी कुछ यूनिट्स हैं, जैसे कि हेक्टेयर है। हेक्टेयर में एक हेक्टेयर में कितना metre square, ten to the power four metre square. और स्टैंडर्ड एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है, ये जो स्टैंडर्ड एटमॉस्फेरिक प्रेशर है इसको हम लोग डिनोट करते हैं वन एटीएम से, और वन एटीएम बराबर कितना होता है, जैसा कि हम लोग जानते हैं प्रेशर का यूनिट कितना होता है, पास्कल। प्रेशर का यूनिट क्या है, पास्कल। तो इसमें कितना होता है, ये देखिए वैल्यू कितना है, एक लाख तेरह सौ पच्चीस पास्कल। तो इसको जब हम लोग कन्वर्ट करते हैं तो ये हमारे पास कुछ वैल्यू आता है, और ये वैल्यू हमें पता होना चाहिए, क्योंकि अगर एग्जाम में पूछ देता है तो कन्फ्यूजन में हम लोग रॉन्ग करके आ जाते हैं। तो ये तो रहा कुछ यूनिट्स जो कि यूज करते हैं डेली लाइफ में। फिर हम लोग अब देखने वाले हैं, फिर हम लोग अब देखने वाले हैं कि मेजरमेंट जो अभी हम जिस एरा में जी रहे हैं इसमें डेवलपमेंट इतना हो चुका है कि मेजरमेंट जो लेंथ का, मास का, टाइम का, वो इस तरह से हो गया है कि हम लोग जिस एरा में जी रहे हैं इसमें एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल से लेकर एक लार्जेस्ट यूनिवर्स तक को हम लोग मेजर कर चुके हैं। एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल जो एक एटम में, एटम को जब हम लोग डिवाइड करते हैं तो हमें न्यूट्रॉन्स मिलता है, इलेक्ट्रॉन्स मिलता है, प्रोटॉन मिलता है, वो भी डिवाइड होकर और बना है प्लाज्मा और बोस आइंस्टीन कंडेंसेट, वो सब कुछ हमको क्या मिला है, सब एटॉमिक पार्टिकल्स मिला है। हम उनके भी मास को, उनके भी लेंथ को मेजरमेंट कर चुके हैं और एक लार्जेस्ट स्केल पर, एक लार्जेस्ट स्केल पर, एक लार्जेस्ट डिस्टेंस पर यूनिवर्स का मास, उसका लेंथ, वो कितना, उसका एज क्या है, ये सब भी मेजर कर चुके हैं। तो हम लोग डेवलप किए और ये सब कैसे हो पाया, तो डे बाय डे मेजरमेंट में, यूनिट्स में जब डेवलपमेंट हुआ तब ये सब हो पाया। तो हम लोगों को देखना है कि जो लेंथ है वो हम लोगों ने जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल का लेंथ और यूनिवर्स का लेंथ, एक जो, जो हमारा जो ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स है उसका लेंथ क्या है और वो जो रेंज है उस रेंज को हम लोगों को जानना है कि हम लोगों ने अभी तक किन किन चीज़ों का रेंज जान चुके हैं और जो examination में पूछा जा चुके, पूछा जा सकता है उन पॉइंट्स को हम यहाँ पर क्या किए हैं, उन पॉइंट्स को नोट डाउन किए हैं। उन पॉइंट्स का एक टेबल है, तो आप उस टेबल को एक बार गो थ्रू कीजिएगा। जैसा कि हम यहाँ पर देख रहे हैं कि the size of object, the size of the objects we come across in the universe, जो ऑब्जेक्ट्स है इस यूनिवर्स में तो उसका जो साइज है वो कह रहा है कि उसका साइज वेरी होता है एक वेरी वाइड रेंज में। कोई भी ऑब्जेक्ट जो इस यूनिवर्स में हम लोग देखते हैं उसका साइज एक बहुत ही बड़े रेंज में क्या होता है, वेरी होता है, मतलब माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक, मतलब जिसको इमेजिन नहीं किया जा सकता है उतना वेरी करता है। बट हम लोग जितना मेजर कर चुके हैं उनमें कुछ वैल्यूज हम लोगों को जानना चाहिए, क्योंकि अगर एग्जाम में वो पूछ देता है तो हमें वो पता होना चाहिए। जैसा कि हम अभी देखे थे कि हम अभी इतने डेवलप हो चुके हैं कि मेजरमेंट के फील्ड में कि हम मॉलिक्यूल्स के साइज से यूनिवर्स तक के साइज को मेजर कर चुके हैं। तो यहाँ कुछ, कुछ पॉइंट्स है, कुछ साइजेज हैं जिसको हमें जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है और जब हम एमसीक्यू सीरीज लेकर आएंगे तो ये सब क्वेश्चंस रहेगा, तो आप लोगों को जवाब देना है। अभी क्या है, साइज ऑफ प्रोटॉन, तो ये साइज ऑफ प्रोटॉन किसके बराबर है, ten to the power minus fifteen metre. क्या इमेजिन किया जा सकता है? अगर मेजरमेंट के फील्ड में हम इतना डेवलप नहीं हो पाते तो क्या इतने छोटे पार्टिकल, स्मॉलेस्ट पार्टिकल का मेजरमेंट किया जा सकता था? नहीं। तो हम अभी इतने डेवलप हो चुके हैं कि हम लोग साइज ऑफ प्रोटॉन को भी मेजर कर चुके हैं। और इन स्मॉलेस्ट पार्टिकल का मेजरमेंट के लिए बहुत सारा मेथड्स है। एक, एक मतलब जो अभी मीटर स्केल, एक वर्नियर कैलिपर्स जो हम लोग नॉर्मली यूज करते हैं, उन मीटर स्केल पर इन या फिर बोल सकते हैं माइक्रोस्कोप से भी इस प्रोटॉन के साइज को हम लोग मेजर नहीं कर सकते हैं, इतने स्मॉलेस्ट पार्टिकल को मेजर नहीं किया जा सकता है। इसके लिए कोई स्पेशल मेथड है, तो इन मेथड को हम लोगों को नहीं जानना है, बस हम लोगों को जानना है कि साइज ऑफ प्रोटॉन किसके रेंज में है, तो ten to the power minus fifteen metre. उसके बाद साइज ऑफ एटॉमिक न्यूक्लियस, जो एटम होता है उसमें न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस में प्रोटॉन्स होता है और न्यूट्रॉन्स होता है। तो कहता है एटॉमिक न्यूक्लियस का साइज जो मेजर किया गया है वो क्या है, ten to the power, ten to the power minus fourteen metre, ten to the power minus fourteen metre. उसके बाद जो हाइड्रोजन एटम है, जो हाइड्रोजन का एटम है उसको जो मेजर किया गया है वो कितना है, ten to the power minus ten metre, ten to the power minus ten metre. तो लेंथ ऑफ ये सब क्या है, बहुत ही स्मॉलेस्ट पार्टिकल है और इसको मेजर करने के लिए कुछ स्पेशल मेथड्स है, वो हम यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे। अगर आप लोगों को चाहिए कि इन मेथड्स को भी जानना तो आप कमेंट करें और हम उस पर एक वीडियो बना देंगे कि ये जो साइजेज है, जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल पर कैसे इसको, इसका, इसका क्या मेथड है स्मॉलेस्ट पार्टिकल को मेजर करने का, उनके साइज को मेजर करने का, स्मॉलेस्ट पार्टिकल को लेंथ को मेजर करने का, मास को मेजर करने का, लार्जेस्ट पार्टिकल के लेंथ को, लार्जेस्ट पार्टिकल के मास को, डिस्टेंस को मेजर करने का जो मेथड्स है वो मेथड आप डिस्क्राइब कीजिए, तो हम क्या करेंगे उस पर एक पर्टिकुलर, उस पर एक पर्टिकुलर वीडियो बना देंगे। लेकिन यहाँ हम लोगों को केवल इतना जानना है, ये टेबल को गो थ्रू करना है। तो length of the typical virus, तो जो वायरस होता है, आजकल कोरोना वायरस का है, तो उसी तरह से जो वायरसेस है उसका लेंथ, जो एवरेज लेंथ हो सकता है वो कितना हो सकता है, ten to the power minus eight metre, मतलब बहुत ही कम, बहुत ही नेग्लिजिबल बोल सकते हैं। ये से माइक्रोस्कोप्स के द्वारा देखा जा सकता है, ठीक है। उसके बाद साइज ऑफ आरबीसीज, मतलब रेड ब्लड कॉर्पसल्स जो होता है हमारे बॉडी में, जो ब्लड का जो कंस्टिट्यूएंट है उसमें रेड ब्लड कॉर्पसल्स होता है, लाल रक्त कणिका जिसको बोलते हैं, उसका साइज कितना होता है, ten to the power minus five metre, ten to the power minus five metre. उसके बाद हम लोग और क्या मेजर कर चुके हैं, तो जो हमारा इस, इस अर्थ पर सबसे जो ऊंचा चोटी है, जो सबसे ऊंचा माउंटेन है, जो पर्वत है, उस पर जो सबसे ऊंचा चोटी है माउंट एवरेस्ट, उसका कितना ऊंचाई है, तो यहाँ पर मेजरेबल ऊंचाई, जो ऑब्जर्वेबल ऊंचाई है, एवरेज कितना दिया गया है, ten to the power four metre. और जो इस टेबल में वैल्यू दिया गया है, आप लोग उसी टेबल के वैल्यू को स्टैंडर्ड मानकर टिक करके आएंगे, ठीक है, उसी को टिक करके आएंगे, क्योंकि ये पूरा सर्टिफाइड वैल्यू है और ये एनसीईआरटी का वैल्यू है, तो ये हमारा जो, जो examination है वो एनसीईआरटी के वैल्यू को ही, उम, मान्यता देता है, तो इसीलिए हम लोग इसी को मानेंगे। फिर अर्थ के रेडियस को भी मेजर किया जा चुका है, तो क्या किसी अर्थ के रेडियस को हम लोग किसी मीटर स्केल से या किसी फीता या टेप से हम लोग क्या उसे मेजर कर सकते हैं? क्या नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए भी इतने लार्ज डिस्टेंस को भी मेजर करने के लिए, इतने लार्ज लेंथ को भी मेजर करने के लिए कुछ स्पेशल मेथड्स होते हैं। उन मेथड्स को पैरालेक्स मेथड कहा जाता है लार्ज डिस्टेंस को मेजर करने के लिए। और हम पहले भी बोल चुके हैं कि अगर आपको अगर आप लोगों को लार्ज डिस्टेंस मेजर करने का मेथड, स्मॉलेस्ट पार्टिकल के लेंथ को मेजर करने का मेथड जानना है तो आप कमेंट में बोले, हम उस पर एक पर्टिकुलर वीडियो बना देंगे। तो जो रेडियस ऑफ अर्थ है इसका क्या रेंज है, ten to the power seven metre, ten to the power seven metre. Distance of the moon from the earth, distance of the moon from the earth ये क्या है, ten to the power eight metre, ten to the power distance of the moon from the earth, मतलब अर्थ से जो चंद्रमा का, मतलब पृथ्वी से जो चंद्रमा का दूरी है वो किसके रेंज में है, तो ten to the power eight metre, बहुत ज़्यादा है ना, ten to the power eight, ten to the power cube होता है एक हज़ार मीटर, और ten to the power four, ten to the power five, ten to the power eight, तो इस तरह से कितना दूरी हो गया, तो ten to the power eight metre जो है उतना दूरी है चंद्रमा का पृथ्वी से। और क्या बोल रहे हैं, अगला क्या है point, distance of the sun, मतलब सन का डिस्टेंस अर्थ से। तो क्या यहाँ पर भी हम लोगों को समझ में आना चाहिए कि क्या इतना लंबा दूरी क्या हम लोग, अ, मीटर स्केल से क्या कवर कर सकते हैं, तो नहीं, इन लो-, इन सब के लिए एक मेथड होता है पैरालेक्स मेथड, वो हम डिस्कस करेंगे आप लोगों के डिमांड पर, ठीक है, आप लोगों के डिमांड पर वो डिस्कस कर देंगे। तो distance of the sun from the earth वो क्या है, वो किसके रेंज में, ten to the power eleven metre, ten to the power eleven metre. और कुछ वैल्यूज हैं जैसे कि डिस्टेंस ऑफ द प्लूटो, जो प्लूटो जो, न, जिसको कि ड्वार्फ प्लेनेट बोलते हैं, बौना ग्रह बोलते हैं, पहले ये प्लूटो हमारे ग्रह में शामिल था, लेकिन ये चूंकि ग्रह के जब ये क्या बोलते हैं इनके लिए जो, अ, अथॉरिटी है, जो ऑर्गेनाइजेशन है, जब इनका मीटिंग हुआ था तो उन्होंने देखा कि ये जो प्लूटो है वो क्या कर रहा है, जो प्लैनेट्स का जो क्राइटेरिया होता है उसको फुलफिल नहीं कर रहा है, और वो क्या किया, इन्हों-, इनको प्लूटो को प्लेनेट के कैटेगरी से बाहर कर दिया, इसको ड्वार्फ प्लेनेट के कैटेगरी में रख दिया। तो ये तो बाद वाली बात हुई, ज्योग्राफी का बात है, लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं कि जो सन है, सन से प्लूटो का दूरी कितना है, तो ten to the power thirteen metre, मतलब पृथ्वी से भी ज़्यादा दूर पर ये प्लूटो। वैसे तो जानते ही हैं कि अर्थ से ज़्यादा दूरी पर है पृथ्वी, अ, प्लूटो। उसके बाद गैलेक्सी के भी साइज को हम लोग मेजर कर चुके हैं, ठीक है, जो एक एब्सोल्यूट तो नहीं बोल सकते हैं, क्या बोलते हैं, अप्रोक्सीमेट गैलेक्सी के भी साइज को मेजर कर चुके हैं, और इस वैल्यू को हम लोग मानकर चलेंगे परफेक्ट वैल्यू, ठीक है। इस वैल्यू को गैलेक्सी का, जो हमारा गैलेक्सी है, हमारा गैलेक्सी क्या है ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। जो हमारा गैलेक्सी है, जो हमारे यूनिवर्स का जो गैलेक्सी है वो उसका नाम क्या है, ठीक है, उन, उस गैलेक्सी का नाम क्या है, हमारे गैलेक्सी का, उसका नाम कमेंट करके बताएंगे। और उसका साइज जो है, जो मेजर किया गया है, जो मेजरेबल साइज है वो क्या है, ten to the power twenty one metre. उसके बाद एंड्रोमेडा गैलेक्सी, ये, ये गैलेक्सी, ये जो एंड्रोमेडा गैलेक्सी है ये हमारे गैलेक्सी के पास वाला गैलेक्सी है, ठीक है, एंड्रोमेडा गैलेक्सी। और इसका, इसका डिस्टेंस जो है वो, वो कितना है, ten to the power twenty two metre.
और इस जो पूरे यूनिवर्स का, जो पूरे यूनिवर्स का जो ऑब्जर्वेबल डिस्टेंस है, पूरे यूनिवर्स का जो ऑब्जर्वेबल डिस्टेंस है फ्रॉम द अर्थ, वो, वो कितना है, जो पूरे यूनिवर्स का जो डिस्टेंस है वो कितना है, ten to the power six, twenty six metre. तो हम लोग यहाँ पर, यहाँ पर हम लोग क्या देखें, यहाँ पर हम लोगों ने देखा, यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि हम लोग जो है रेंज ऑफ लेंथ की अगर बात करें तो कहाँ से कहाँ तक देख चुके हैं, तो ten to the power minus fifteen metre से, जो कि, कि किसका है, प्रोटॉन का साइज है, जो कि प्रोटॉन का साइज है, से लेकर एक यूनिवर्स के साइज को मेजर कर चुके हैं। और यूनिवर्स का साइज कितना देखें, ten to the power twenty six metre. तो ten to the power fifteen metre से ten to the power twenty six metre तक ये इस रेंज में हम लोगों ने अभी तक क्या किया है, जो कि बहुत बड़ा रेंज है, जो कि क्या है, बहुत बड़ा रेंज है। और इस रेंज को हम लोग मेजर कर चुके हैं। और ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये सब हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि मेजरमेंट के फील्ड में मेजरमेंट को पहले हम लोग जाने, उस पर डिस्कस किए, यूनिट्स देखें, ठीक है, यूनिट्स देखें, मेजरमेंट देखें, फिर मेजरमेंट का क्या डेवलपमेंट में योगदान है, ये सब पर भी चर्चा किए हैं। तो ये सब देखकर पता चल रहा है कि आज हम लोग इतने डेवलप हो चुके हैं कि एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल, जो एक मैटर में जो सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है, उसके साइज से लेकर इस यूनिवर्स के साइज को भी हम लोगों ने मेजर कर चुका है। फिर आगे बात करते हैं, फिर हम लोग आगे बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से देख रहे हैं कि जैसा, जैसे कि हम लोगों ने, जैसे कि हम लोगों ने डिस्टेंस को मेजर किया, जैसे कि हम लोगों ने डिस्टेंस को, लेंथ को मेजर किया है एक वाइड रेंज में, मतलब ten to the power minus fifteen metre से ten to the power twenty six metre तक के रेंज में जो भी ऑब्जेक्ट, जो भी पार्टिकल्स आए उसको मेजर कर चुके हैं हम लोग। तो उसी तरह से हम लोग लेंथ को जिस तरह से मेजर किया उसी तरह से टाइम को भी मेजर कर चुके हैं उतने ही रेंज, वाइड रेंज में। और उसी तरह से जब लेंथ, टाइम और मास को भी उसी रेंज में, मतलब एक वाइड रेंज में मास को, एक टाइम जो बहुत सारे इवेंट्स होते हैं, छोटे-छोटे इवेंट्स होते हैं, तो उन इवेंट्स को एक वाइड रेंज में हम लोगों ने मेजर कर चुके हैं। हम लोगों ने क्या किया है, मेजर कर चुके हैं, क्योंकि हम लोग इतने डेवलपमेंट मेजरमेंट के फील्ड में हो चुके हैं। और ये हम क्या पढ़ रहे हैं, यूनिट्स एंड मेजरमेंट, इसीलिए इन सब चीज़ों पर चर्चा कर रहे हैं। और ये पूछा जा सकता है, ठीक है, बार-बार बोल रहे हैं कि ये पूछा जा सकता है। अगला क्या है कि जो रेंज है किसका, मास का, ठीक है, रेंज जो है मास का, एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल, एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल, ठीक है, एक मैटर में, एक मैटर जो होता है उसमें एटम्स होते हैं, एटम में न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के चारों ओर रिवॉल्व करता है इलेक्ट्रॉन्स, और न्यूक्लियस में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और प्रोटॉन्स होते हैं, सॉरी प्रोटॉन्स होते हैं और न्यूट्रॉन्स होते हैं, और चारों ओर इलेक्ट्रॉन क्या करता है, रिवॉल्व करता है, इसके चारों ओर क्या करता है, इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है ऑर्बिट्स में, ठीक है। तो ये स्मॉलेस्ट पार्टिकल के, स्मॉलेस्ट पार्टिकल के मास से लेकर हम लोग कहाँ तक किसके मास को मेजर कर चुके हैं, तो ये हम लोग इस टेबल में देखेंगे, ये हम लोग इस टेबल में देखेंगे। और इसका भी मास का भी क्या है, एक वाइड रेंज, मतलब बोल सकते हैं एक वाइड स्केल पर हम लोगों ने मेजर कर चुके हैं। तो ये जो पॉइंट्स है, ये जो, ये जो वैल्यूज है, इसे हम लोगों को ध्यान में रखना है। जैसे कि इलेक्ट्रॉन का मास कितना है, ten to the power minus thirteen K G के रेंज में, ठीक है। इसका एग्जैक्ट वैल्यू कितना है, 9.31। इलेक्ट्रॉन के मास का एग्जैक्ट वैल्यू कितना है, 9.31 into ten to the power minus thirty K G. But हम लोग यहाँ का क्या, क्या कर रहे हैं, एक, एक, एक वैल्यू देख रहे हैं, अप्रोक्सीमेट वैल्यू कि किसके रेंज में हम लोग मेजर कर चुके हैं, ठीक है। मेजरमेंट का एक रेंज देख रहे हैं, ठीक है, एक रेंज देख रहे हैं कि कहाँ से कहाँ तक, मतलब एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल, एक माइन्यूट पार्टिकल से एक लार्जेस्ट ऑब्जेक्ट, एक लार्जेस्ट, अ, ऑब्जेक्ट को हम लोग, एक लार्जेस्ट यूनिवर्स को मेजर कर चुके हैं, उसके मास को, उसके डिस्टेंस को, उसके साइज को, सब कुछ मेजर कर चुके हैं, ठीक है। तो ये हम लोग वैल्यूज देख रहे हैं। जैसे कि एक तो इलेक्ट्रॉन हो गया, तो प्रोटॉन का साइज, प्रोटॉन का साइज जैसा कि हम लोग जानते हैं, इलेक्ट्रॉन का साइज और प्रोटॉन के साइज में कुछ तो फर्क है। अगर इलेक्ट्रॉन का साइज बहुत छोटा होता है प्रोटॉन के साइज की तुलना में, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का साइज बहुत छोटा होता है प्रोटॉन के साइज की तुलना में, और ये क्या होता है, वन बाय अठारह सौ चालीस टाइम्स, वन बाय अठारह सौ, मतलब अगर इलेक्ट्रॉन का मास अलग, अगर इलेक्ट्रॉन का मास एक है, अगर प्रोटॉन का मास एक है तो इलेक्ट्रॉन का मास इसके वन बटे अठारह सौ चालीस भाग, वन के वन बटे अठारह सौ चालीसवां भाग के बराबर होगा। इसका मतलब क्या है कि जो इलेक्ट्रॉन का मास है, इलेक्ट्रॉन का मास और प्रोटॉन का मास, तो प्रोटॉन का मास अधिक होगा और इलेक्ट्रॉन का मास कम होगा, जो कि हम इस टेबल में भी देख रहे हैं और हम ये सब पढ़े हुए हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन में क्या, इलेक्ट्रॉन का क्या है, किस, किस रेंज में है, टेन टू द पावर थर्टीन, उसके थर्टी, उसके बाद प्रोटॉन का क्या रेंज है, ten to the power minus, ten to the power minus twenty seven, ten to the power minus twenty seven. और यूरेनियम एटम, यूरेनियम एटम का क्या रेंज है, किस रेंज में उसका वैल्यू है, तो ten to the power minus twenty five K G, इसका मास किस रेंज में है। आरबीसी, आरबीसी जो रेड ब्लड कॉर्पसल है, उसके साइज के बारे में हम लोग अभी, हम लोगों ने अभी चर्चा किया था, उसके साइज पर चर्चा किया था, ten to the power minus five के, अ, रेंज में था उसका साइज। तो आरबीसी का जो, अ, मास है उसका क्या रेंज है, उसका क्या रेंज है, आरबीसी का मास का रेंज क्या है, ten to the power, ten to the power one minute, ten to the power minus thirteen K G, ten to the power minus thirteen K G. उसके बाद किसी डस्ट पार्टिकल, जो हमारा, अ, मीडियम है, जो, जो एटमॉस्फेयर है, इसमें जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उसका क्या रेंज है, उसका क्या रेंज है, तो ten to the power minus nine K G, उसका क्या रेंज है मास का। और एक रेन ड्रॉप, जो एक रेन ड्रॉप्स है, जो कि एक वर्षा का बूंद होता है, ठीक है, उसका रेंज जो एवरेज एक रेंज देखा गया है, जो ऑब्जर्व किया गया है उसके मास को, उसके मास को, तो वो क्या है, ten to the power minus six K G. और एक मॉस्क्यूटो का मास, एक मॉस्क्यूटो के मास को जो ऑब्जर्व किया गया है, जो एक, एक मॉस्क्यूटो का मास को जो मेजर किया गया है, ठीक है, ये क्या है, एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल है और एक लार्जेस्ट पार्टिकल को भी हम मेजर किए हैं। तो जो मेजरमेंट का मेथड है हम पहले भी बता चुके हैं, फिर से बता रहे हैं कि अगर आपको ज़रूरत है तो आप कमेंट करके बताएं, हम उस पर एक पर्टिकुलर वीडियो बना देंगे। तो ये क्या करेंगे आप लोग, इस टेबल को गो थ्रू करेंगे। ग्रेप्स का है, ह्यूमंस का है, ऑटोमोबाइल का है, बोइंग, एक minute, Boeing seventy four, seven four seven aircraft का है, एक मून का, एक मून का आप लोगों को पता रहना चाहिए, मून का जो मास है किस रेंज में है, ten to the power twenty three. जो चंद्रमा का मास है वो किस रेंज में है, ten to the power twenty three K G, मतलब बहुत ज़्यादा। अर्थ का जो मास है, अर्थ के भी मास को हम लोगों ने मेजर करके रखा हुआ है, मेजर कर चुके हैं, मतलब हम लोग इतने डेवलप हो चुके हैं मेजरमेंट में। तो हम लोग मेजरमेंट चैप्टर को पढ़ रहे हैं। तो क्या है, सन का स, ये हो गया ten to the power twenty five, और सन क्या है, अर्थ से बहुत ज़्यादा मतलब हैवी है, हैवियर है, तो इसका मास भी क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो अर्थ का रेंज है ten to the power twenty five K G के रेंज में, तो सन क्या है, ten to the power thirty K G. और जो हमारा गैलेक्सी है, अभी हम लोगों ने कुछ देर, अभी हमने आपसे पूछा था कुछ देर पहले कि हमारे गैलेक्सी का नाम क्या है, तो हमारे गैलेक्सी का नाम यहाँ पर आ गया मिल्की वे गैलेक्सी। हमारे गैलेक्सी का नाम क्या है, मिल्की वे गैलेक्सी। और हमारे गैलेक्सी का जो मास है, जो ऑब्जर्व किया गया है मास को, वो किस रेंज में है, ten to the power forty one. और जो ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स है, जिसका साइज, जिसका साइज, जिसका डिस्टेंस हम लोगों ने देखा था 26 मीटर के रेंज में, तो उसका मास किस रेंज में देख रहे हैं, twenty, ten to the power five to fifty five K G. तो हम लोगों ने यहाँ पर जो रे-, मास का जो रेंज देखा, हम लोगों ने जो यहाँ पर र-, मा-, एक मिनट दूसरा स्लाइड ले लेते हैं हम। हम लोगों ने लेंथ का रेंज देखा, लेंथ का रेंज देखा, रेंज ऑफ लेंथ देखा कि लंबाई को हम लोग कहाँ से कहाँ तक मेजर कर चुके हैं। तो ten to the power minus fifteen metre से लेकर ten to the power twenty six metre, ten to the power fifteen metre से ten to the power twenty six metre. ये ten to the power fifteen metre किसका साइज है, ये किसका साइज है, तो ये साइज था प्रोटॉन का, ये साइज था प्रोटॉन का। आप लोग एक बार टेबल को गो थ्रू करेंगे और बार-बार उसको रिवीजन करेंगे तो याद हो जाएगा। और ten to the power twenty six metre किसका साइज है, एक यूनिवर्स का, एक यूनिवर्स का, एक यूनिवर्स का जो ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स है उसका साइज है। तो यहाँ तक हम लोग देख लिए। फिर हम लोगों ने देखा रेंज ऑफ मास, मतलब मास के, मास को भी हम लोग वाइड रेंज पर मेजर कर चुके हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने देखा इलेक्ट्रॉन का, इलेक्ट्रॉन का ten to the power thirty K G से के रेंज से इलेक्ट्रॉन के मास को ten to the power thirty K G के रेंज से लेकर एक, एक, एक लार्जेस्ट, एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल के मास से लेकर एक लार्जेस्ट यूनिवर्स के मास को देखा ten to the power fifty five K G. तो ये आप लोगों को जरूर याद रखना है, अगर लेकिन टेबल को बार-बार देखते रहना है। फिर हम लोग देखेंगे, फिर हम लोग देखेंगे कि जब हम लोगों ने देखा कि मास को देख लिए, लेंथ को देख लिए, तो कुछ इवेंट्स है, कुछ इवेंट्स है, कुछ माइन्यूट इवेंट्स है, कुछ, अम, लार्जेस्ट इवेंट है, तो वो सबको भी हम लोगों ने मेजर किया है। तो उसके टाइम के रेंज को भी हम लोगों ने, हम लोग देखें तो टाइम का रेंज क्या है, जो स-, जो कोई अनस्टेबल पार्टिकल होता है, मोस्ट अनस्टेबल पार्टिकल, जो इस, इस यूनिवर्स में जो मोस्ट अनस्टेबल पार्टिकल होता है, उसका लाइफ स्पैन किस रेंज में है, ten to the power minus twenty four second. इसका मतलब क्या है कि ये जो एक सेकेंड का, एक सेकेंड का कितनावा भाग, तो one by ten to the power twenty फोरवां भाग। इसका मतलब बहुत बहुत ज़्यादा, एक सेकेंड का इतना भाग, मतलब कि हम इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं किसी मोस्ट अनस्टेबल पार्टिकल का जो लाइफ स्पैन है उसको भी मेजर किया जा चुका है। ये, ये हम लोगों को ज़रूर से ज़रूर याद रखना है कि life span of most unstable particle का रेंज क्या है, लाइफ और span of most unstable particle का रेंज क्या है, ten to the power minus twenty four second. और उसके बाद जो एक्स रेज है, जो एक्स रेज है, अल्फा रे होता है, गामा रे होता है, अल्ट्रावायलेट रे होता है, ठीक है। तो जो एक्स रेज होता है इसका पीरियड जो है, ठीक है, एक्स रेज जो है इसका पीरियड, तो पीरियड क्या है, टाइम पीरियड क्या होता है, ठीक है, पीरियड क्या होता है, ये सब अभी हम लोग चर्चा नहीं करेंगे। बस इसके टाइम पीरियड, जो एक्सरे का जो टाइम पीरियड होता है, एक एक्सरे का जो टाइम पीरियड होता है वो किस रेंज में होता है, ten to the power minus twenty two second, ten to the power minus twenty two second. इस बात को आप लोग याद रखेंगे। फिर उसके बाद देखिए, इसको इस ये जो इंपॉर्टेंट नहीं है वो हम नहीं देख रहे हैं, ठीक है, और ये आप देख लेंगे एक बार टेबल को। फिर उसके बाद हमारा जो आई, जो हमारा आँख है, उसका झपकना वो कितने सेकेंड में एक बार झपकता है, उसका रेंज क्या है, तो ten to the power minus one second, ten to the power minus one second. उसके बाद यहाँ पर है कि time between successive human heart beat, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है कि जो हमारा हार्ट बीट है, जो हमारा हार्ट बीट है वो उसका जो बीट रेट है, जो बीट रेट है एक बीट और दूसरे बीट के बीच का, मतलब सक्सेसिव लगातार जो हार्ट बीट हो रहा है उसके बीच का डिफरेंस क्या है, उसका टाइम, टाइम कितना लगता है एक बीट से दूसरे बीट होने में हार्ट बीट को, तो वो क्या है ten to the power zero second. इसका मतलब एक सेकेंड, इसका मतलब क्या है, एक सेकेंड है, ये मेजर किया गया है। फिर उसके बाद, इसके बाद क्या है कि जो रोटेशन पीरियड है अर्थ का, जो रोटेशन, ये क्या है, एक टाइम है, जो रोटेशनल पीरियड है अर्थ का, ये किस रेंज में है, ten to the power five second में, मतलब इतने सेकेंड का इतना टाइम्स में एक बार अर्थ क्या करता है, अपने एक्सिस पर रोटेट करता है। तो रोटेशन पीरियड हो गया, उसका अर्थ क्या, ten to the power five second. उसके बाद बोल रहा है कि एज ऑफ, यहाँ पर क्या हो गया, इजिप्शियन, जो पिरामिड है, इजिप्शियन पिरामिड है, वो कितने दिनों से बना हुआ है, उसका एज क्या है। तो एज का मतलब, एज को हम लोग किस तरह से डिफाइन, मेथड, क्या मेथड है एज को ये डिफाइन करने का, किसी भी फॉसिल्स को, किसी भी चीज़ का जो पुराने से पुराना समय में मिला हुआ कुछ फॉसिल्स होते हैं, उसके एज को हम लोग कैसे डिस्क्राइब करते हैं, उसका क्या मेथड है एज को निकालने का, तो वो आप लोग हम लोग को हमें कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। ये, ये काम रहा आपको कि किसी फॉसिल के एज को हम लोग किस मेथड से, किस मेथड से जान पाते हैं वो बताएंगे। तो यहाँ पर इसको मेजर किया गया है, इजिप्शियन पिरामिड्स जो है उसको मेजर किया गया है, उसका एज कितना मेजर किया गया है, ten to the power eleven second. उसके बाद जो डायनासोर्स है, यहाँ लिखा गया है कि जो डायनासोर है वो किस समय, कितने दिन पहले या फिर कितने सेकेंड पहले डायनासोर का अस्तित्व हमारे अर्थ से खत्म हो गया था। यहाँ क्या है, time since dinosaurs became extinct, मतलब कितने समय पहले डायनासोर्स को, तो ये दिखा लिखा गया है ten to the power fifteen second. उसके बाद क्या है, इस यूनिवर्स का हम हमेशा देख रहे हैं एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल के टाइम, लेंथ और डिस्टेंस को देखा, तो यहाँ पर भी एक जो एज है यूनिवर्स का, इसको हम लोगों ने मेजर किया है। तो ये मेजर करके बताया गया है, ऑब्जर्व किया गया है एक यूनिवर्स का, ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स का एज जो यूनिवर्स का ऑब्जर्व किया गया है वो कितना है, ten to the power seventy second. तो इसको हम लोग, इसको हम लोग किस तरह से देख सकते हैं, तो यहाँ से क्या हो गया, एक मिनट, हाँ इससे पहले एक बार, एक बार इसको देख लेते हैं कि अभी टाइम का रेंज क्या देखें, जो इवेंट्स है उसका रेंज क्या देखें। तो इसका हम लोग एक बार देखें कि most, most unstable, most unstable particle से लेकर, मोस्ट अनस्टेबल पार्टिकल के टाइम से लेकर हम लोग एक एज ऑफ यूनिवर्स तक मेजर कर चुके हैं। तो ये तो रहा मेजरमेंट के बारे में। कुछ मेजरमेंट से जो क्वेश्चंस बन सकते हैं वो यहीं से बनेंगे, है ना, और कुछ नहीं बन सकता है। फिर हम लोगों ने, फिर हम लोगों ने देखा था इस फंडामेंटल यूनिट्स, हम लोगों ने देखा था फंडामेंटल यूनिट्स, ठीक है, फंडामेंटल यूनिट्स देखा था। फंडामेंटल यूनिट्स, फंडामेंटल यूनिट्स क्या होता है? फंडामेंटल यूनिट्स वो यूनिट होता है, एक तो पहले फंडामेंटल क्वांटिटी, पहले हम लोग देखेंगे कि फंडामेंटल क्वांटिटी, तो फिजिकल क्वांटिटी बता, पता हम लोग बता बात किए थे, फिजिकल क्वांटिटी दो टाइप का होता है, एक फंडामेंटल क्वांटिटी, दूसरा डेराइव्ड क्वांटिटी, दूसरा derived quantity, derived quantity.
तो फंडामेंटल क्वांटिटी वो क्वांटिटी होते हैं जो किसी और क्वांटिटी पर, जो किसी और क्वांटिटी पर, किसी अदर क्वांटिटी पर अपने मेजरमेंट के लिए डिपेंड नहीं करता है, है ना। फंडामेंटल क्वांटिटी वो क्वांटिटी होता है जो इंडिपेंडेंट होता है, जो क्या होता है, इंडिपेंडेंट होता है। फंडामेंटल क्वांटिटी वो फिजिकल क्वांटिटी है जो इंडिपेंडेंट होता है और ये किसी और अदर क्वांटिटी पर डिपेंडेंट नहीं होता अपने मेजरमेंट के लिए। और फंडामेंटल क्वांटिटी के यूनिट को क्या बोला जाता है, फंडामेंटल यूनिट बोला जाता है। उसको क्या बोला जाता है, फंडामेंटल यूनिट बोला जाता है। और डेराइव्ड क्वांटिटी क्या है, डेराइव्ड क्वांटिटी वो क्वांटिटी है जो अपने मेजरमेंट के लिए, जब फंडामेंटल क्वांटिटी, सात फंडामेंटल क्वांटिटी हम लोगों ने देखा था, mass, length, time, electric current, amount of substance और, अ, क्या देखे थे, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, तो ये सब हम लोगों ने सात फंडामेंटल क्वांटिटी देखा था, टेम्परेचर देखा था, ठीक है, टेम्परेचर देखा था और इसके यूनिट्स पर बात किए थे। तो फंडामेंटल क्वांटिटीज है ये और इनका एग्जिस्टेंस जो है इंडिपेंडेंट है, ये अपने मेजरमेंट के लिए किसी और अदर क्वांटिटी पर डिपेंड नहीं करता है। अपने मेजरमेंट के लिए ये फंडामेंटल क्वांटिटी किसी और क्वांटिटी पर डिपेंड नहीं करता है। लेकिन डेराइव्ड क्वांटिटी वो क्वांटिटी है जो अपने मेजरमेंट के लिए फंडामेंटल क्वांटिटीज पर डिपेंड करता है। दो या दो से अधिक फंडामेंटल क्वांटिटीज पर जो क्वांटिटी अपने मेजरमेंट के लिए डिपेंड करे वो डेराइव्ड क्वांटिटी कहलाता है और उसका यूनिट डेराइव्ड यूनिट होता है। जैसे कि force is equal to mass into acceleration, है ना, pressure is equal to force per unit area, है ना, उसी तरह से acceleration is equal to metre per second square. तो ये सब हम लोग, ये सब हम लोगों को, ये सब हम लोगों को देख रहे हैं कि ये जो फोर्स है मास और एक्सेलरेशन, इसका मतलब मास का यूनिट क्या होता है केजी और acceleration is equal to metre per second square होता है। मीटर किसका यूनिट है, लेंथ का, और सेकंड किसका है, टाइम का। तो इसका, इससे देखें कि जो फोर्स है वो दो या दो से अधिक फंडामेंटल क्वांटिटीज पर अपने मेजरमेंट के लिए डिपेंड कर रहा है। इसका मतलब ये डेराइव्ड क्वांटिटी है और इसका यूनिट जो होता है, फोर्स का यूनिट न्यूटन होता है। तो फोर्स का यूनिट मतलब ये क्या हो गया, डेराइव्ड क्वांटिटी का यूनिट डेराइव्ड यूनिट कहलाता है। तो अब हम लोग कुछ डेराइव्ड यूनिट्स पर बात करेंगे जो पूछा जाता है, ठीक है, डेराइव्ड यूनिट्स पर बात करेंगे जिसे पूछा जाता है एग्जाम्स में, और इसके डायमेंशनल फॉर्मूला को। तो डायमेंशनल फॉर्मूला लिखने का मेथड ये होता है कि मास को हम लोग एम से डिनोट करेंगे और लेंथ को एल से और टाइम को टी से। बस ये हम लोगों को देखना है और हम लोग इसको निकाल लेंगे, ठीक है। तो एरिया, एरिया का क्या होता है, मीटर स्क्वायर, स्क्वायर मीटर यहाँ लिखा गया है। एरिया का होता है मीटर स्क्वायर, तो मीटर स्क्वायर जो है, मीटर स्क्वायर इसका क्या हो गया, यूनिट हो गया। और इसको हम अगर डायमेंशनल फॉर्मूला इसका लिखें तो क्या हो जाएगा, एल स्क्वायर। मीटर का हम यहाँ पर देखे हैं कि मीटर जो लेंथ है उसका, ये लेंथ का यूनिट है, तो लेंथ को हम लोग एल से डिनोट करेंगे और डायमेंशनल फॉर्मूला, एक मिनट ले लेते हैं दूसरा पेन, डायमेंशनल फॉर्मूला अगर हम इसका लिखेंगे तो एल स्क्वायर लिख देंगे। क्या लिखेंगे, एल स्क्वायर लिख देंगे। उसी तरह से वॉल्यूम जो होता है वो होता है मीटर क्यूब, और मीटर क्यूब को अगर लिखना होगा तो एल क्यूब लिख देंगे। तो हम, हम लोग जान गए कि मीटर को मास के लिए एम, एल के लिए, लेंथ के लिए एल और टाइम के लिए सेकेंड के लिए टी हम लोग यूज करेंगे डायमेंशनल फार्मूला के लिए। तो अगर हमें यूनिट्स पता होगा, किसी भी क्वांटिटी का, डिराइव्ड क्वांटिटी का यूनिट पता होगा, तो हम उसके डायमेंशनल फार्मूला को ईजिली डिस्क्राइब कर लेंगे। और जब हम लोग ईजिली निकाल लेंगे उसको, जब हम लोग एमसीक्यू करेंगे तो डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस जो एग्जाम में, प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं, उसमें जो डायमेंशनल फार्मूला देखा गया है, तो हम लोग एमसीक्यू के माध्यम से इस डायमेंशनल फार्मूलाज को क्या करेंगे, एक बार और डिस्कस करेंगे। लेकिन ये आप लोगों पर है कि अगर यूनिट पता होगा तो डायमेंशनल फार्मूला खुद ब खुद निकल जाएगा। तो पहले, सबसे पहले हम लोगों को कुछ, कुछ फंडामेंटल क्वांटिटीज, कुछ डिराइव्ड क्वांटिटीज का यूनिट पता होना चाहिए जो मोस्ट वाइडली यूज होता है और मोस्ट वाइडली एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे स्पीड या वेलोसिटी। स्पीड एक स्केलर क्वांटिटी है और वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी, लेकिन दोनों का यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकेंड। और इसके डायमेंशनल फार्मूला को अगर लिखने जाएं तो मीटर का क्या होता है, एल, और टाइम जो सेकेंड है उसका टाइम होता है एल, टी माइनस वन हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग डायमेंशनल फार्मूला लिख सकते हैं। तो यूनिट्स, मेजरमेंट एंड डायमेंशन, इस तरह से हम लोग चैप्टर अब एंडिंग की ओर जा रहे हैं। एक्सेलरेशन का क्या होता है, metre per second square. Acceleration का क्या होता है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और मीटर का हम लोग देखें यहाँ से कि लेंथ के लिए कित-, क्या लेंगे, एल, टाइम के लिए क्या ले रहे हैं, पर सेकेंड स्क्वायर। तो अगर ऊपर चला जाएगा तो एल टी माइनस टू ले सकते हैं, ठीक है। तो ये एक्सेलरेशन का हो गया। वेव नंबर क्या है, वेव नंबर जो होता है एक फिजी डिराइव्ड क्वांटिटी है, ठीक है। वेव नंबर एक डिराइव्ड क्वांटिटी है और इसका यूनिट होता है मीटर इनवर्स, मतलब वन बाय मीटर क्या होता है, वेव नंबर जो होता है इसका, इसका, इसके बराबर होता है wave number is equal to one by length. तो यहाँ पर जब निकालेंगे रेसिप्रोकल ऑफ मीटर तो मीटर इनवर्स हो जाएगा, मीटर इनवर्स। और जब इसका डायमेंशनल फॉर्मूला हम लोग लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, डायमेंशनल फॉर्मूला मीटर का क्या होता है, लेंथ का एल, तो L minus one, L minus one किसका हो जाएगा, वेव नंबर का। उसी तरह से मास डेंसिटी जो होता है, मास डेंसिटी, मास डेंसिटी क्या होता है, mass per unit volume, mass per unit volume, volume का क्या होता है मीटर क्यूब, और मास का क्या होता है केजी। तो केजी पर मीटर क्यूब इसका यूनिट हो गया। और जब इसके डायमेंशनल फॉर्मूला को हम लोग लिखने जाएंगे तो केजी किसका बराबर है, ये मास का है, तो मास का क्या लिखते हैं हम लोग, डायमेंशनल एम लिखते हैं, मास का हम लोग एम लिखते हैं, और ये मीटर का क्या लिखेंगे एल, तो एम एल माइनस क्यूब। तो ये हो गया मास डेंसिटी का डायमेंशनल फॉर्मूला। तो इस तरह से हम यूनिट्स अगर हमको पता रहेगा, अगर हमें यूनिट्स पता रहेगा तो हम लोग डायमेंशनल फॉर्मूला निकाल लेंगे और यूनिट्स एंड मेजरमेंट इस तरह से हम लोग चैप्टर के से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा उसे हम लोग बना लेंगे। तो उसी तरह से आगे इस टेबल में है स्पेसिफिक वॉल्यूम, वॉल्यूम। तो स्पेसिफिक वॉल्यूम होता है मीटर क्यूब पर किलोग्राम। क्या होता है? स्पेसिफिक वॉल्यूम होता है metre cube per kilogram. Specific volume is equal to क्या है? मीटर क्यूब पर किलोग्राम। और ये जो है यूनिट्स को हम लोगों को ऐसे ही क्या करना होगा, एज अ फैक्ट याद रख लेना होगा, नहीं तो इसका एक अलग से क्या होता है, फिजिक्स पढ़ना होता है, वहाँ से जाकर हम लोगों को इन सब के बारे में अच्छे से नॉलेज होना चाहिए। लेकिन हम क्या करेंगे, जैसे जैसे फिजिक्स आगे बढ़ते जाएंगे, जैसे जैसे फिजिक्स में फोर्स पढ़ेंगे, मोशन पढ़ेंगे, ठीक है, और भी जो जि-, जितने चैप्टर पढ़ेंगे, सरफेस टेंशन पढ़ेंगे, फ्लूइड डेंसिटी पढ़ेंगे, तो वहाँ पर हम लोग देखेंगे कि इन सब जब हम लोग सारा चैप्टर को पढ़ जाएंगे, जब हम लोग फिजिक्स के सारे चैप्टर को पढ़ जाएंगे डिटेल में, तो देखेंगे कि इन सब को याद करने का भी ज़रूरत नहीं पड़ रहा है यूनिट को, वो यूनिट खुद ब खुद जब हम लोग चैप्टर करेंगे तो वहाँ से हो जाएगा। लेकिन ये क्या करना है, ये टेबल को आप लोगों को ध्यान में रखना है, रिवीजन करना है। जैसे मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ, इसका यूनिट होता है ampere per metre. Magnetic field strength का यूनिट होता है एम्पियर पर मीटर, और इसका डायमेंशनल फॉर्मूला अगर लिखना होगा तो हम लोग लिख सकते हैं। उसी तरह से अमाउंट ऑफ सब्सटेंस कंसंट्रेशन का होता है mole per cubic metre, mole per cubic metre इसका यूनिट होता है। ल्यूमिनेसेंस मतलब जो वहाँ पर ल्यूमिनेसेंस का होता है कैंडेला, और ल्यूमिनस इंटेंसिटी जो हम लोग देखे थे उसका यूनिट क्या था ल्यूमिनस इंटेंसिटी का, तो कैंडेला था। तो ल्यूमिनेंस होता है कि कितना लाइट, कितना ब्राइटनेस, देखो ल्यूमिनस इंटेंसिटी जो ब्राइटनेस है, जो ब्राइटनेस है उसके, अ, उसका मात्रक था। लेकिन यहाँ ल्यूमिनेंस कहता है कि कितना ब्राइटनेस पर यूनिट एरिया कर पा रहा है, तो luminance intensity per unit square luminance होता है। क्या होता है? Luminous, luminous intensity per unit square, मतलब किसी एक पर्टिकुलर एरिया में, एक यूनिट एरिया में कितना ब्राइटनेस हो पा रहा है वो वहां का ल्यूमिनेंस कहलाता है, luminous intensity per square metre. तो यहाँ ल्यूमिनस इंटेंसिटी का क्या फॉर्मूला था, क्या यूनिट था, कैंडेला, हम लोग देखे थे फंडामेंटल यूनिट में, और स्क्वायर मीटर तो जानते ही हैं, तो यूनिट इस तरह से देख लेंगे। और फिर आगे कुछ डिराइव्ड यूनिट्स को देख लेते हैं, कुछ आगे डिराइव्ड यूनिट्स को हम लोग देख लेते हैं। प्लेन एंगल, प्लेन एंगल का हम लोग देखे थे, प्लेन एंगल को हम लोग देखे थे रेडियन, स्टेरेडियन। एक मिनट, हम शायद कुछ छूट रहे हैं। हम लोगों ने, हम लोगों ने, हम लोगों का ये टॉपिक छूट रहा था, ठीक है, तो पहले हम लोग इस पर बात कर लेते हैं। ये टॉपिक छूट रहा था और ये, ये इससे भी एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये छूट, छूट रहा था, हम आगे बढ़ गए थे, तो ये टॉपिक जो छूट रहा था इससे एग्जाम में पूछा जाता है, इसीलिए इस टॉपिक को भी करना है। तो जैसा कि हम लोग कुछ जनरल यूनिट्स के बारे में देखे थे, तो लेंथ में भी कुछ स्पेशल यूनिट्स के बारे में पूछा जाता है, तो वो क्या है, एक फर्मी बराबर क्या होता है, एक फर्मी बराबर ten to the power minus fifteen metre. एक फर्मी बराबर कितना होता है, एक फर्मी बराबर ten to the power minus fifteen metre. ये डिस्टेंस का, ये लेंथ का कुछ स्पेशल लेंथ का यूनिट है और इस स्पेशल लेंथ के यूनिट से क्वेश्चंस पूछा गया है और ये स्लाइड हम लोग क्या किए थे, मिस कर गए थे। इसी कारण से इस स्लाइड पर आकर हम क्या कर रहे हैं, पहले इस स्लाइड को ख़त्म करेंगे फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो क्या कर रहे हैं, हम पीछे आए हैं। तो यहाँ पर क्या है कि जो एक फर्मी बराबर जो स्पेशल लेंथ का कुछ यूनिट्स है उस पर अब जी चर्चा करेंगे। तो एक फर्मी बराबर क्या होता है, एक फर्मी डायरेक्ट पूछा जाता है, एक फर्मी बराबर ten to the power minus fifteen metre. इसका, इसका सिंबल क्या है, one fermi F small F. एक एंगस्ट्रॉम बराबर क्या होता है, एक एंगस्ट्रॉम बराबर ten to the power minus ten metre, ten to the power minus ten metre. और इसका ये सिंबल क्या है, ए पर, ए पर एक छोटा सर्कल। एक एंगस्ट्रॉम बराबर ten to the power minus ten metre. और एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, ये तो स्मॉलेस्ट पार्ट, स्मॉलेस्ट डिस्टेंस था, लेकिन लार्ज डिस्टेंस, अभी हम लोग बात किए थे कि लार्ज डिस्टेंस को हम लोग मेजर कर चुके हैं, तो लार्ज डिस्टेंस को कवर करने के लिए जो लार्ज डिस्टेंस का कुछ यूनिट हम लोग मान के चले हैं उसको मेजर करने के लिए, तो उसमें से कुछ यूनिट है जैसे कि astronomical unit, light year, parsec, तो इन सब में कुछ कंफ्यूजन होता है, तो आज इस कंफ्यूजन को हम लोग दूर करेंगे। तो एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बराबर क्या होता है, 1.496 into ten to the power eleven metre. One astronomical unit बराबर क्या होता है, 1.496 into ten to the power eleven metre. और जब हम लोग अर्थ और सन के बीच का रेंज देखे थे, ठीक है, जो डिस्टेंस का, जो लेंथ का जब हम लोग रेंज देखे थे, एवरेज लेंथ देखे थे, तो वो किस रेंज में था, ten to the power eleven metre में। और उसका एग्जैक्ट वैल्यू क्या है, एक 1.496 into ten to the power eleven metre. तो सन और अर्थ के बीच का जो एवरेज डिस्टेंस है, जो सन, सन, ये सन हो गया, ये सन है हमारा, ठीक है, मतलब सूरज है हमारा, और पृथ्वी है ये हम, हम लोग जिस पर हमारा प्यारा पृथ्वी, हमारा प्यारा पृथ्वी है, ठीक है, जिस पर हम लोग रह रहे हैं अभी। इसके बीच का जो डिस्टेंस है, एवरेज डिस्टेंस, इसको बोला जाता है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। इसको क्या बोला जाता है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बोला जाता है। तो एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बराबर कितना होता है, 1.496 into ten to the power eleven metre. One astronomical unit बराबर कितना हो गया, वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बराबर कितना हो गया, तो हो गया सन और सन और अर्थ के बीच का जो डिस्टेंस है उसी को बोला जाता है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। और एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बराबर होता है 1.496, 1.496 याद रखना है, 1.496 into ten to the power eleven metre. और एक होता है लाइट ईयर, एक होता है क्या, लाइट ईयर होता है। एक मिनट चलते हैं उस स्लाइड पर।
हाँ, लाइट ईयर, तो लाइट ईयर का क्या वैल्यू है? लाइट ईयर का है 9.46 into ten to the power fifteen metre. Light year 9.46 into ten to the power fifteen metre. ये क्या है? डिस्टेंस का एक यूनिट है। और जैसा कि लाइट ईयर मतलब एक प्रकाश वर्ष, तो एक साल में, मतलब एक साल में जो लाइट, एक मिनट इधर कर लेते हैं इसको, एक साल में डिस्टेंस, वो distance, distance that light travels with velocity, जो लाइट है, लाइट किस स्पीड से चलती है? तो three into ten to the power three into ten to the power eight metre per second, मतलब एक सेकेंड में three into ten to the power eight metre एक लाइट डिस्टेंस ट्रेवल करता है एक सेकेंड में। तो एक साल में ये जो लाइट, एक साल में जो ये लाइट डिस्टेंस ट्रेवल करेगा वैक्यूम में, एक साल में जो ये लाइट डिस्टेंस ट्रेवल करेगा वैक्यूम में, है ना, स्पेस में, उसको बोला जाता है लाइट ईयर। उसको क्या बोला जाता है? वन लाइट ईयर। और उसका जब वैल्यू निकाला गया एक साल में कितना दूरी तय करेगा, तो उसका वैल्यू है 9.46 into ten to the power fifteen metre. ये भी आप लोगों को, ये भी क्या करना है, हम लोगों को याद रखना है। ये पूछा गया है सवाल बहुत बार, एक लाइट ईयर, और अगर चार ऑप्शन दे दिया जाए और कुछ वैल्यू चेंज कर दिया जाए तो कंफ्यूजन में आंसर गलत हो जाता है। इसीलिए क्या करना है, एक लाइट ईयर बराबर 9.46 into ten to the power fifteen metre. और लाइट ईयर क्या होता है, ये लाइट किस स्पीड से चलता है, तो three into ten to the power metre per second. एक सेकेंड में इतना दूरी, तो एक साल में जितना दूरी लाइट तय करेगा उसी को बोलते हैं लाइट ईयर। पार्सेक क्या होता है, एक पार्सेक इज इक्वल टू होता है three point zero eight into ten to the power sixteen metre, three point zero eight into ten to the power sixteen metre, है ना। तो ये पार्सेक क्या है, ये डिस्टेंस का, ये लेंथ का एक यूनिट है जो कि लार्जेस्ट डिस्टेंस कवर करता है, वो लार्जेस्ट डिस्टेंस का एक यूनिट है। तो पार्सेक और एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट में क्या, क्या बोलते हैं, क्या रिलेशन है, वो अभी हम लोग देखते हैं कि पार्सेक क्या होता है। चलो एक मिनट, पार्सेक क्या होता है, तो एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट तो हम लोग जान गए। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट तो हम लोग जाने कि क्या होता है। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट होता है हमारा सूरज और अर्थ के बीच, हमारा प्यारा पृथ्वी के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसको क्या बोला जाता है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। तो पार्सेक जो होता है, पार्सेक क्या होता है, पार्सेक और एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, ये क्या है, ये लाइट, ये डिस्टेंस का क्या है, एक लेंथ का एक स्पेशल यूनिट्स है, और ये क्या है, लार्जेस्ट डिस्टेंस को कवर करने वाला यूनिट्स, लेंथ वाला यूनिट सब है। तो एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट जाने सन और अर्थ के बीच का डिस्टेंस, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट सन और अर्थ के बीच का डिस्टेंस। तो कहते हैं कि जो सन है, तो जो पार्सेक है, पार्सेक को हम लोग इस तरह से डिनोट करेंगे कि जो पार्सेक होता है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, जिसके बीच का डिस्टेंस और पार्सेक में क्या डिस्टेंस, तो जो पार्सेक होता है वो होता है जो अर्थ का ऑर्बिट है, अर्थ का ऑर्बिट है, अर्थ ये सन है और ये अर्थ जिस, जिस ऑर्बिट में चारों ओर, अर्थ के चारों ओर जो घूमता है, ठीक है, अर्थ के ये सन हो गया, सन मान लो न्यूक्लियस है, तो अर्थ अगर रिवॉल्व कर रहा है एक ऑर्बिट में, तो इस ऑर्बिट का जो एवरेज रेडियस जो होता है, जो इस ऑर्बिट का जो एक मीन रेडियस होता है, मान लिया कि ये अर्थ है, ठीक है, ये अर्थ है, और इसका जो एवरेज रेडियस है, इसके ऑर्बिट का जो एवरेज रेडियस है, ठीक है, एवरेज रेडियस, ये जो एवरेज रेडियस यहाँ से ये हो गया सन और ये हो गया अर्थ, तो सन से अर्थ के बीच का डिस्टेंस क्या हो गया, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, ये क्या हो गया, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। और जो ये अब, अब जो ये यहाँ से अर्थ जो इस ऑर्बिट के एवरेज रेडियस से, एवरेज रेडियस से जो एंगल सबटेंड करता है, जो एंगल सबटेंड करता है किसी एक अदर प्लेनेट मतलब सेलेस्टियल बॉडी पर जो एंगल सबटेंड करता है, ये अर्थ जो है अपने एक जो जो जिस ऑर्बिट में घूम रहा है उसके जो एवरेज ऑर्बिट से, उसके एवरेज रेडियस से जो एक एंगल सबटेंड करता है, तो वही का वो एंगल जो एक आर्क सेकेंड का, एक आर्क सेकेंड, एक आर्क सेकेंड का, आर्क सेकेंड का जो एंगल सबटेंड करता है, एक आर्क सेकेंड का एंगल जो सबटेंड करता है, ये मान लिया कि कोई स्टार है, ये मान लिया कोई स्टार है, कोई प्लेनेट है, ठीक है, तो ये कोई स्टार है, इस पर जो एंगल सबटेंड करेगा कितने का, एक आर्क सेकेंड का, तो जितने दूरी पर ये एंगल सबटेंड कर रहा है, जितने दूरी पर ये एंगल सबटेंड कर रहा है, तो ये हो गया एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। और इस डिस्टेंस को, इस डिस्टेंस को ये सन से इस प्लेनेट, इस स्टार के बीच के डिस्टेंस को जो अर्थ का ऑर्बिट यहाँ पर क्या कर रहा है, एक एंगल सबटेंड कर रहा है, इस डिस्टेंस को बोला जाता है एक पार्सेक। इस डिस्टेंस को क्या बोला जाता है, एक पार्सेक बोला जाता है। और ये आर्क सेकेंड क्या होता है, कितना एंगल, एक आर्क सेकेंड बराबर, एक आर्क सेकेंड बराबर कितना होता है, एक आर्क मिनट बराबर कितना होता है, एक डिग्री बराबर कितना होता है, ये वैल्यूज जो है, ठीक है, जैसे कि एक जो सर्कल है, ठीक है, ये जो सर्कल है, ये, ये सर्कल अगर यहाँ पर 360 डिग्री घूम जाए, पूरे में घूम जाए, तो कहेंगे कि 360 डिग्री हम लोग पूरा एक बार घूम गए। लेकिन जब यहाँ से यहाँ तक घूमेंगे, मान यहाँ से यहाँ तक कुछ थीटा डिग्री में घूमेंगे, तो ये कहलाता है आर्क। ये क्या कहलाता है, आर्क कहलाता है। तो ये 360 डिग्री घुमा, मान लिया एक डिग्री घूमेगा तो कितना वैल्यू, वैल्यू सबटेंड करेगा, एक डिग्री घूमेगा तो कितना, एक डिग्री बराबर कुछ, एक डिग्री बराबर सिक्सटी मिनट मान लिया। तो उस तरह से क्या करते हैं हम लोग, एक सेकेंड का वैल्यू निकालते हैं। एक सेकेंड में कितना एंगल सबटेंड करेगा, एक मिनट में कितना सबटेंड एंगल करेगा, ठीक है, एक मिनट में कितना एंगल सबटेंड करेगा, एक सेकेंड में कितना एंगल सबटेंड करेगा, तो उसका कुछ अलग अलग वैल्यू होता है। क्या है कि अगर हम लोग अगर हम लोग अगर देखें कि एक डिग्री में कितना एंगल सबटेंड करता है तो कुछ इस तरह से वैल्यू होता है one point seven four four into ten to the power minus two radian. Angle का क्या, प्लेन एंगल का क्या, प्लेन एंगल का क्या यूनिट है, रेडियन है। तो हम लोग एक डिग्री का वैल्यू देखते हैं कि इतना रेडियन का एंगल क्या होता है, सबटेंड करता है। तो उसी तरह से एक मिनट में, और ये अगर आप लोगों को इसके बारे में, इसके बारे में हम लोग इसका डेरिवेशन और ये सब नहीं जानना है, ये यूनिट्स एंड मेजरमेंट जब डिटेल में पढ़ा जाता है, ये जब क्लासेज में होता है, तब इसके डेरिवेशन को हम लोग देखते हैं, इसके इस टाइप के न्यूमेरिकल को हम लोग बनाते हैं। तो जो एक सेकेंड में जितना एंगल का एंगल जो सबटेंड कर रहा है, उतना जो एंगल यहाँ प्लेनेट अर्थ जो है, अर्थ अपने ऑर्बिट से और ये सन से जो ऑर्बिट ये जो कवर कर रहा है, एवरेज रेडियस हो गया इसका ये, और इसी रेडियस को क्या बोला जाता है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। और इसके बीच का जो डिस्टेंस है, यहाँ से यहाँ तक के बीच का जो डिस्टेंस है, इसको बोला जाता है पारसेक। और एक पारसेक बराबर क्या है, एक पारसेक इज इक्वल टू क्या है, एक parsec is equal to three point zero eight into ten to the power sixteen metre. तो ये जो है, ये पॉइंट अब हम लोगों का कंप्लीट हो गया। अब हम लोगों का ये पॉइंट हो गया, ये जो है, ये जो छूटा था हमारा, जो मिस हुआ था वो हो गया। ये भी हम लोग देख चुके हैं, ये भी देख चुके हैं। यहाँ पर कुछ यूनिट्स है, डिराइव्ड यूनिट्स है, इसको क्या करना है, एक बार गो थ्रू कर लेना है, ठीक है, इसको एक बार गो थ्रू कर लेना है अपने आप से इस टेबल को। और क्या करना है, जब हम यूनिट्स के डिराइव्ड, डिराइव्ड जो क्वांटिटी है इसके यूनिट्स को जानेंगे तो इसके डायमेंशनल फार्मूला को आसानी से लिख पाएंगे। जैसा कि प्लेन एंगल का जो सप्लीमेंट्री यूनिट्स है, सप्लीमेंट्री क्वांटिटी है, तो इसका यूनिट क्या होता है, रेडियन, और इसको रेड से डिनोट किया जाता है। सॉलिड एंगल का स्टेरेडियन होता है, स्टेरेडियन से। और हम लोग देखे थे कि रेडियन इज इक्वल टू, यहाँ पर थीटा इज इक्वल टू क्या देखे थे, डी ए बाय आर देखे थे। और स्टेरेडियन इज इक्वल टू जो देखे थे D omega, D omega is equal to क्या देखे थे, D S by R square देखे थे, देखे थे कि नहीं। तो ये सब याद रखना है, है ना, ये सब याद रखना है, वो देख लेना है। फिर उसके बाद एक फ्रीक्वेंसी जो होता है, फ्रीक्वेंसी का यूनिट होता है हर्ट्ज। फ्रीक्वेंसी का यूनिट क्या होता है, हर्ट्ज। और इसका, इसका, इसको इस तरह से भी कहते हैं one by time, one by second. तो सेकेंड इनवर्स इसका यूनिट हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं। और अगर कोई तुम्हें बोल दे कि इसका डायमेंशनल फॉर्मूला लिखो तो टी माइनस वन हो जाएगा, टी माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो डायमेंशनल भी हम लोग फॉर्मूला लिख सकते हैं। फोर्स, फोर्स का क्या यूनिट होता है, न्यूटन। और फोर्स का यूनिट अगर इसका डायमेंशनल कोई फॉर्मूला लिखने बोले, force is equal to newton होता है। और फोर्स इज इक्वल टू हम लोग जानते हैं मास इंटू एक्सेलरेशन। मास का होता है के जी और इसका एक्सेलरेशन का क्या होता है, metre per second square, metre per second square. K G का क्या होगा, एम मास का क्या होगा, एक मीटर, मीटर का क्या होगा, एल होगा, और सेकेंड क्या है, किसका है, टाइम का M L T minus two. तो अगर डायमेंशनल फॉर्मूला लिखने बोले और हमें यूनिट पता हो डिराइव्ड क्वांटिटी का, तो क्या हम डायमेंशनल फॉर्मूला नहीं लिख लेंगे? तो इस ये यूनिट पता होना चाहिए। इस टेबल को एक बार आप लोगों को देख लेना है और इसका यूनिट पर जब हम लोग एमसीक्यू पर चर्चा करेंगे तो सारे यूनिट्स और डायमेंशनल फॉर्मूला को वन बाय वन यूनिट्स में देखेंगे। तो यहाँ से देखें, energy, work, quantity of heat, इन सबका यूनिट क्या है, जूल है, इन सबका यूनिट जूल है और उसका यूनिट होता है newton metre. Newton metre energy is equal to क्या होता है, न्यूटन मीटर। और न्यूटन को अभी हम लोग यहाँ से निकाले हैं, फोर्स का यूनिट न्यूटन और उसका डायमेंशनल फॉर्मूला भी निकाले हैं, उसके साथ मीटर लग जाएगा तो ये निकल जाएगा, ये निकल जाएगा, एनर्जी का डायमेंशनल फॉर्मूला निकल जाएगा, एनर्जी का यूनिट निकल जाएगा, एनर्जी का एसआई यूनिट निकल जाएगा, तो सब कुछ हम निकाल सकते हैं। पावर इज, पावर का यूनिट होता है वाट, और जब उसका डायमेंशनल फॉर्मूला हमको निकालने बोले तो पावर इज इक्वल टू क्या होता है, energy per unit time, energy per unit time, power is equal to क्या होता है, एनर्जी पर यूनिट टाइम। और एनर्जी का यूनिट हम लोग अभी जूल देखे हैं और टाइम क्या होता है, सेकेंड, और जूल का यहाँ पर अभी निकाल चुके हैं न्यूटन मीटर, जूल का अभी निकाल चुके हैं पीछे न्यूटन मीटर, तो फिर उससे जूल यहाँ निकाल देंगे डायमेंशनल फॉर्मूला और सेकंड को ऊपर लेके चले जाएंगे सेकंड इनवर्स, तो वहाँ से ये निकल जाएगा। इलेक्ट्रिक चार्ज का यूनिट होता है कूलम्ब, और कूलम्ब जो होता है I is equal to होता है क्यू बाई टी, और क्यू बराबर होगा I T, Q बराबर I T, तो क्यू, क्यू जो है इलेक्ट्रिक चार्ज इसका यूनिट होता है कूलम्ब, आई जो है करंट है उसका यूनिट होता है एम्पियर, और टाइम का यूनिट होता है सेकेंड, तो कूलम्ब जो चार्ज है उसका यूनिट क्या होगा, एम्पियर सेकेंड, तो यहाँ लिखा हुआ है एम्पियर सेकेंड, ये लिखा हुआ है एम्पियर सेकेंड, ठीक है, कूलम्ब का unit. Electric potential difference, electromotive force, voltage, सबका यूनिट क्या होता है, वोल्ट होता है, वोल्ट होता है। और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी, ये सब, अ, डिस्कस करने का अभी इस टॉप, इस टॉपिक में चर्चा करने का टाइम नहीं है और इसमें करना भी नहीं है, क्योंकि हम लोग जब आगे चैप्टर पढ़ेंगे, इलेक्ट्रिसिटी पढ़ेंगे, मैग्नेटिज्म पढ़ेंगे, तो उसमें डिटेल में देखेंगे और जब वहाँ देखेंगे तो इन यूनिट्स को अच्छे से जान पाएंगे, ठीक है। इन यूनिट्स को अच्छे से डायमेंशनल फार्मूला भी हम लोग आगे अभी ब-, बहुत सारे चैप्टर्स को देखेंगे, तो केवल इस टेबल को क्या करना है, गो थ्रू कर लेना है और इसको देख लेना है। फिर कैपेसिटेंस का क्या होता है, फैराड, कूलम, फैराड होता है, और इसमें क्या होता है, क्यू बराबर सी भी, तो कूलम बाय वोल्ट, तो इसको निकाल लेंगे। इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस का होता है ओम, और ओम को आर बराबर रो एल बाय ए, ये हम लोग इलेक्ट्रिसिटी में देखेंगे। उसी तरह से इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस का होता है unit siemens, ampere, ampere per unit volt. Magnetic flux का होता है वेबर, वेबर जो होता है मैग्नेटिक फ्लक्स का यूनिट होता है, इसको भी हम लोग देखेंगे वोल्ट इंटू सेकेंड, और वोल्ट का हम लोग निकाल चुके हैं आगे यहाँ, तो सेकेंड उसमें केवल लगा देंगे। मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी का होता है tesla, weber per metre square, weber होता है किसका, मैग्नेटिक फ्लक्स का, और डेंसिटी देखना है किसी एक पर्टिकुलर एरिया में, तो वेबर पर मीटर स्क्वायर होता है मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी का, और वेबर का यूनिट निकाल चुके हैं पीछे, तो वहाँ से इस, इसको, उसके सहारे, उसके हेल्प से हम लोग ये निकाल सकते हैं। इंडक्टेंस का होता है हेनरी, इंडक्टेंस का होता है henry, weber per unit ampere. Celsius temperature का होता है केल्विन। ल्यूमिनस फ्लक्स ल्यूमेन, है ना, ल्यूमिनस फ्लक्स क्या होता है, ल्यूमेन। और हम लोग अभी देखे थे ल्यूमिनेंस का, ल्यूमिनेंस का देखे थे luminous intensity per unit square, per unit area, luminous intensity per unit area जो होता था ल्यूमिनस, ल्यूमिनेंस होता था। लेकिन ल्यूमिनस फ्लक्स जो है, जो तुम्हारा ब्राइटनेस, जो लाइंस ऑफ फोर्स जा रहा होगा, ब्राइट ये बल्ब का जो जा रहा होगा ल्यूमिनस फ्लक्स, वहाँ पर हम लोग देखेंगे जब आगे चैप्टर में जब पढ़ेंगे, ठीक है, तो वो ल्यूमेन होता है, उसका यूनिट क्या होता है, ल्यूमेन होता है, और उसको हम लोग देखते हैं, उसको कहते हैं कैंडेला स्टेरेडियन, ठीक है, कैंडेला स्टेरेडियन। तो स्टेरेडियन किसका यूनिट है, सॉलिड एंगल का। स्टेरेडियन किसका यूनिट है, सॉलिड एंगल का। और सॉलिड एंगल कैंडेला, कैंडेला तो ये हो गया, और सॉलिड एंगल, सॉलिड एंगल का यूनिट कितना होता है, सॉलिड एंगल का यूनिट है, सॉलिड एंगल का यूनिट है वन बाय मीटर स्क्वायर, और theta, theta by metre square. यहाँ से देखो area by area by area by D S, D S by R square. तो इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, ल्यूमिनस फ्लक्स का, ल्यूमिनेंस का, ये तुम्हारा सेल्सियस टेम्परेचर का जितने भी यूनिट्स है उसको देख सकते हैं, है ना। और ये सब जब हम आगे चैप्टर में, आगे चैप्टर में वन बाय वन सारे यूनिट्स को, जब सारे यूनिट्स का एक कलेक्शन हो जाएगा हमारे पास, तो हमें कोई भी तकलीफ नहीं होगा इस चैप्टर को, इस यूनिट्स, यूनिट्स जब जानेंगे तो डायमेंशनल फार्मूला निकालने में कोई तकलीफ नहीं होगा। फिर क्या है, कुछ यहाँ पर ये कुछ यूनिट्स दिया गया है, जैसे विस्कोसिटी का पास्कल सेकेंड होता है, मोमेंट ऑफ फोर्स का न्यूटन मीटर, जैसे कि अभी हम लोग देखे थे न्यूटन मीटर का न्यूटन का होता है तुम्हारा के फोर्स का यूनिट है, और फोर्स का हम लोग देखे थे उसके साथ मीटर लगा दो। सरफेस टेंशन होता है newton force per, force per unit metre, तो न्यूटन पर मीटर इसका ये क्या बोलते हैं कि हो जाएगा यूनिट। एंगुलर वेलोसिटी क्या होता है, रेडियन पर सेकेंड, जैसे कि लीनियर वेलोसिटी, लीनियर वेलोसिटी का क्या होता है, लीनियर वेलोसिटी का होता है आपका displacement per unit time, displacement per unit time. तो यहाँ पर एंगुलर वेलोसिटी क्या होता है, angular velocity, angular displacement per unit time. तो एंगुलर एंगल, प्लेन एंगल का यूनिट क्या है, रेडियन। जो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होगा, मान लिया यहाँ से यहाँ तक एंगुलर डिस्प्लेसमेंट थीटा जो होगा उसका यूनिट क्या होगा, रेडियन होगा। और थीटा जितना कवर किया, मतलब थीटा जितना कवर किया पर यूनिट सेकेंड क्या होगा, एंगुलर वेलोसिटी होगा। तो एंगुलर वेलोसिटी को ओमेगा से दिखाते हैं और थीटा बाय सेकेंड, तो रेडियन पर सेकेंड क्या हो जाएगा, रेडियन पर सेकेंड इसका यूनिट हो जाएगा, रेडियन पर सेकेंड यूनिट हो जाएगा। उसी तरह से फ्लक्स डेंसिटी को देख लेंगे, heat capacity, entropy, joule per kelvin, joule per kelvin, joule का हम लोग जानते हैं और केल्विन क्या करेंगे, ऊपर लेके चले जाएंगे केल्विन इनवर्स, है ना। उसी तरह से specific heat capacity joule per kilogram kelvin, joule per kilogram kelvin specific heat capacity. जब हम लोग थर्मोडायनेमिक्स देखेंगे तो इन सब यूनिट पर अच्छे से चर्चा करेंगे।
लेकिन क्या करना है, इस यूनिट्स को हमेशा याद रखना है, यूनिट से डायमेंशनल फार्मूला निकल जाएगा। उसी तरह से थर्मल कंडक्टिविटी का क्या होता है, वाट पर मीटर केल्विन। एनर्जी डेंसिटी का क्या है, जूल पर क्यूबिक मीटर, तो जूल का हम लोग जानते हैं, मीटर क्यूब से निकाल लेंगे। इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ का क्या है, volt per unit metre, electric field strength का volt per unit metre, volt का निकाले हुए हैं, मीटर को ऊपर लेके जाएंगे, यूनिट निकल जाएगा, डायमेंशनल फॉर्मूला निकल जाएगा। उसी तरह से इलेक्ट्रिक चार्ज डेंसिटी का क्या होता है, coulomb per cubic metre, electric charge density, coulomb जो होता है इलेक्ट्रिक चार्ज का, और per metre cube electric charge density कहलाता है। Electric charge per unit metre cube, electric charge per unit volume क्या होता है, electric charge density, electric charge per unit volume. तो इसको इस तरह से निकाल लेंगे। Electric flux density, electric flux density क्या होता है, coulomb per metre square, coulomb per metre square. Electric charge density coulomb per metre cube और electric flux density coulomb per metre square. तो ये सब कुछ वैल्यू जब हम इलेक्ट्रिकल आगे चैप्टर्स देखेंगे, थर्मोडायनेमिक्स, इलेक्ट्रिसिटी, तो हर कुछ समझ में आएगा। Permittivity farad per metre, permeability magnetic circuits में होता है हेनरी पर मीटर, परमिटिविटी इलेक्ट्रिकल सर्किट्स में हम लोग यूज करते हैं फैराड पर मीटर। तो ये सब भी हम लोग इलेक्ट्रिसिटी में देखेंगे। आप लोग को क्या करना है, इस चैप्टर को, इस यूनिट्स को याद करना है, इस यूनिट्स को बार-बार देखना है, इस यूनिट्स को याद करना है। जब यूनिट्स याद हो जाएगा तो डायमेंशनल फार्मूला इजीली हम लोग निकाल पाएंगे और सारे यूनिट्स को आगे जब हम लोग चैप्टर पे देखेंगे तो आसानी से समझ भी पाएंगे। और यहाँ भी हम लोगों ने समझा, ठीक है। तो ये हो गया कुछ डिराइव्ड यूनिट्स का, डिराइव्ड कुछ डिराइव्ड यूनिट हो गया जो वो मोस्ट वाइडली एग्जाम में पूछे जाते हैं। फिर कुछ एसआई प्रीफिक्सेस होते हैं जिसको कि जानना, अगर इन जब ये यूनिट्स एंड मेजरमेंट पढ़ रहे हैं तो इस एसआई प्रीफिक्सेस को जानना जरूरी है। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि जो ten to the power, ten to the power twenty four लिखा हुआ है, इसको क्या बोला जाता है, योट्टा। क्या बोला जाता है, yotta. Ten to the power twenty four को योट्टा, और इसको डिनोट किससे करते हैं, वाई से। उसी तरह से ten to the power twenty one को zetta, ten to the power, ये याद रख लेना है क्योंकि ये भी कभी-कभी पूछा जाता है और ये पूछा गया है कि ten to the power twenty four क्या है, तो योट्टा होता है। क्या होता है, योट्टा, और इसको डिनोट किससे किया जाता है, वाई से। Ten to the power twenty one zetta, इसको किससे डिनोट किया जाता है, जेड से। Ten to the power, ten to the power eighteen, इसको बोला जाता है exa. Ten to the power eighteen इसको बोला जाता है एक्सा, और इसको डिनोट किया जाता है ई से। Ten to the power, ten to the power fifteen इसको बोला जाता है peta. Ten to the power fifteen इसको बोला जाता है पेटा। और हम लोग देखे थे ten to the power minus fifteen को क्या बोलते हैं, फर्मी, हम लोग पहले देखे हैं, ठीक है, लेंथ का जो स्पेशल यूनिट था उसमें देखे थे। फिर ten to the power nine इसको क्या बोला जाता है, ten to sorry ten to the power twelve, ten to the power twelve इसको बोला जाता है giga. Ten to the power twelve इसको बोला जाता है giga. Ten to the power eight, ten to the power nine, sorry ten to the power twelve, ten to the power twelve इसको बोला जाता है, इसको टेरा बोला जाता है। जैसे कि एक टेराबाइट का, एक गीगाबाइट का, तो टेन टू द पावर ट्वेल्व को बोला जाता है tera, ten to the power nine को। तो इस टेबल को एक बार आप लोगों को देख लेना है। जैसे कि ten to the power minus nine क्या है, nano, ten to the power minus six, ten to the power minus six micro, ten to the power six mega, ten to the power minus eighteen atto, और टेन टू द पावर एटीन क्या होता है, exa, ten to the power minus fifteen क्या है, फेमटो, और इसी को फर्मी भी बोला जाता है। Ten to the power minus twenty one क्या है, ten to the power minus twenty one zepto, ten to the power minus twenty one zepto. तो इस टेबल को एक बार देख लेना है, इस टेबल को एक बार देख लेना है और इस वैल्यूज को याद रखना है। Ten to the power twenty four, ten to the power twenty four yotta, ten to the power twenty one zetta, ten to the power eighteen exa, ten to the power nineteen peta, ten to the power eighteen tera, ten to the power ten to the power twelve tera, ten to the power nine giga, ten to the power six mega, ten to the power three kilo, ten to the power square hecto, ten to the power one deca, ten to the power minus one deci, ten to the power minus two centi, ten to the power minus three milli, ten to the power minus six micro, ten to the power minus nine nano, ten to the power minus twelve pico, ten to the power minus fifteen femto, ten to the power minus eighteen atto, ten to the power minus twenty one zepto और ten to the power twenty four yocto, yocto होता है। तो ये कुछ एसआई प्रेफिक्सेस हैं, इसको हम लोगों को याद रखना है क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जाता है। और जब हम, अब क्या हुआ कि ये जो यूनिट्स एंड मेजरमेंट था, इसको हम लोग अच्छे तरीके से यूनिट्स क्या होता है, मेजरमेंट क्या होता है, मेजरमेंट का ज़रूरत क्यों पड़ा, मेजरमेंट के बिना क्या फिजिक्स संभव था, मेजरमेंट के बिना क्या डेवलपमेंट संभव था, मेजरमेंट अलग-अलग वाइड रेंज पर मास का, लेंथ का, टाइम का देखे, उसके वैल्यूज को देखे, डिराइव्ड यूनिट क्या होता है, फंडामेंटल यूनिट क्या होता है, फिजिकल क्वांटिटी क्या होता है, फिजिकल क्वांटिटी दो टाइप के, fundamental quantity, derived quantity, fundamental quantity के यूनिट को फंडामेंटल यूनिट, डिराइव्ड क्वांटिटी के यूनिट को डिराइव्ड यूनिट। कुछ डिराइव्ड यूनिट्स को हम लोग देखे हैं जिसे कि आगे के चैप्टर में हम लोग उसको और अच्छे से समझते जाएंगे। तो ये रहा हम लोगों का यूनिट्स एंड मेजरमेंट। तो स्टूडेंट्स, हमारा यूनिट्स एंड मेजरमेंट यहाँ पर कंप्लीट होता है और जितना हम लोग पढ़े हैं उसे बार-बार रिवीजन करना है। और यूनिट्स एंड मेजरमेंट और डायमेंशन से चूंकि हम लोगों को यूनिट पता होगा तो डायमेंशनल फार्मूला इजीली निकल जाएगा। हम लोग आगे भी इस यूनिट्स के बारे में चर्चा करेंगे। तो यूनिट्स एंड मेजरमेंट से जितने भी क्वेश्चंस बन सकते थे वो यहाँ से अब इतने ही बनेंगे, इससे बाहर कुछ जा आ नहीं सकता यूनिट्स एंड मेजरमेंट से। और हम लोग जितना यूनिट्स एंड मेजरमेंट पढ़े हैं इसको बार-बार रिवीजन कीजिए और हम इस जितने भी चैप्टर्स को कराते जाएंगे उस पर बेस्ड एमसीक्यू सीरीज भी लाएंगे। जितने प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं, जितने प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उन प्रीवियस ईयर एग्जाम्स को भी क्वेश्चंस हम लोग करेंगे और सारे क्वेश्चंस को लगभग 100 से 100 क्वेश्चंस के लगभग मैं क्या बोलते हैं यूनिट्स एंड मेजरमेंट पर हम लोग डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को। और जितने भी इम्पोर्टेंट ये क्या बोलते हैं बुक्स होते हैं, उन सारे बुक्स से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम लोग लगाएंगे और एमसीक्यू पर जब हम लोग चर्चा कर लेंगे तो हमारा पढ़ा हुआ ये पता चलेगा कि क्या हम लोग जितना पढ़े थे क्या उससे क्वेश्चंस आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो ये देखेंगे। और मैं जो यूनिट्स एंड मेजरमेंट अब ख़त्म हुआ, अब आगे चैप्टर हम लोग ये जो फिजिक्स का है वो ख़त्म करते जाएंगे। आप लोगों को इस हमारे यूट्यूब चैनल पर हर सब्जेक्ट के बारे में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और भी डिफरेंट डिफरेंट जी के, रीजनिंग, मैथ्स के भी Videos मिलेंगे। तो और अच्छे अच्छे Videos पाने के लिए हमारे चैनल को Like करें, subscribe करें और कमेंट करें। अगर आप लोगों को, अगर आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा ये भी हमें बताएं, ये भी बताएं। अगर कोई वीडियो में कमी है तो इसे बताएं, हम उस कमी को दूर करने का, इम्प्रूव करने के लिए आप लोग बताएंगे तो उस कमी को इम्प्रूव करेंगे और आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छे कंटेंट को लाने के लिए अग्रसर रहेंगे। तो thank you दोस्तों। और यहाँ, यहाँ पर यूनिट्स एंड मेजरमेंट ख़त्म होता है। एमसीक्यू सीरीज के लिए।